हेलो गाइस तो इसी खुशी में हम बना लेते हैं गाजर का हलवा। क्योंकि कोई गेस्ट आया हो या कोई फ्रेंड आया हो या फिर कोई बाहर से आया हो तो इसके लिए हमें उन्हें सादा सा हलवा तो खिला नहीं सकते थे। तो इसी के लिए मम्मा ने बना दी इसकी मिठाई, जो कि बहुत ही यमी लग रही थी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी। यार देखिए, कोई ख़ास आएगा तो उसके लिए तो ख़ास रेसिपी तो बनानी पड़ेगी तो सादा सा गाजर का हलवा तो नहीं खिलाते। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने गाजर को लिया है, पाँच से छः गाजर हमने वॉश करके इसको किसके एक कढ़ाई में निकाल लिया और इसमें ऐड किया है हमने आधा लीटर मिल्क और इसे अच्छे से ओटाने तक इसे पकाते रहना है लो टू फ्लेम पे, जब तक कि ये गाजर अब्जॉर्ब ना कर ले उसका मिल्क पूरा। तो इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। देखिए ये ओट चुका है। तो हम इसमें ऐड करेंगे एक से दो चम्मच घी नहीं, अभी हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। तो पहले शुगर को ऐड किया है स्वाद अनुसार और इसी के बाद हमने ऐड किया है घी और इसे अच्छे से पका लेना है, मिक्स करके अच्छे से। देखिए इसका कलर चेंज हो जाएगा और बहुत ही प्यारा लगने वाला है खाने में। मेरा तो मन ही हो रहा है कि अभी खा लूँ, बट अभी तो नहीं खा सकते तो ये पक तो जाए। तो चलिए ये पकने वाला है। तो देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, ये पक गया है हमारा। तो इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर लेंगे, इसकी खुशबू और सुगंध का मैं क्या बताऊँ। तो हमने लेमन जिससे निकालते हैं जूस तो उससे हमने इसका सेप दिया है। आप इसको किसी भी आकार का बना सकते हैं आसानी से, जैसा भी बनाना है आपको। आप मिठाई का सेप भी दे सकते हैं, बट हमने इसको दिया है पेड़े वाला सेप। तो ये हमारी बन के तैयार है गर्मा गर्म gajar ki mithai, जो कि बहुत ही टेस्टी लग रही थी। आप भी ट्राई करें, इसे बनाएं और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें हमारी वीडियो जिस किसी को भी पसंद आई हो। तो आपके घर बच्चे आए हों या फ्रेंड्स आए हों या कोई ख़ास आया हो या कोई बाहर से बड़े या कुछ और, तो उनके लिए आप ये रेसिपी बना सकते।